cancer की एक ज़रूरी दवा भारत में अब पौने तीन लाख के बदले सिर्फ नौ हजार रुपए में मिलेगी। भारतीय पेटेंट ऑफिस ने स्थानीय कंपनी को ये दवा बनाकर बेचने की अनुमति दे दी है। मरीजों के लिए ये फैसला बड़ी राहत लेकर आया है, क्योंकि नेक्सावर नाम की ये लाइफ सेविंग दवा अब पहले के मुकाबले सिर्फ तीन फीसदी कीमत में मिलेगी। लेकिन जर्मन कंपनी bayer के लिए ये फैसला करोड़ों के घाटे का है। पेटेंट की सुरक्षा बेहद कठिन चुनौती है, लेकिन मरीजों का हित देखना भी सरकारों की जिम्मेदारी है। भारतीय पेटेंट ऑफिस का फैसला ऐतिहासिक है, उससे एक नई शुरुआत का रास्ता खुला है। इस फैसले से बहुराष्ट्रीय कंपनियों को उन मुल्कों में अपनी जिम्मेदारी का एहसास होगा जो उनका बड़ा बाजार हैं। bayer के नेक्सावर की कीमत भारत में इतनी ज्यादा इसलिए है क्योंकि दवा बाहर से आती है, भारत में बनती तो इतनी महंगी नहीं होती। लेकिन न तो कंपनी जरूरी मात्रा में दवा बाजार में ला पाई और न ही उन्हें भारतीय मरीजों के लिए सस्ता किया। मेडिकल साइंस में तेज विकास हो रहा है, लेकिन नई मशीनों और दवाओं के विकास पर दवा कंपनियों का काफी खर्च भी होता है। कारोबार का नियम है, निवेश किया तो निवेश वापस भी आना चाहिए, लेकिन लोगों की जान की कीमत पर मुनाफे की मंजूरी नहीं दी जा सकती। बहुराष्ट्रीय कंपनियां भारत जैसे देशों में सस्ती मजदूरी का लाभ उठा रही हैं, ग्राहकों को सस्ती दवाएं देना भी उनकी जिम्मेदारी है। एक नई व्यवस्था की जरूरत है ताकि पेटेंट की रक्षा भी हो और दूसरी कंपनियों को लाइसेंस देकर दवाओं के बाजार में मुकाबला भी हो।